Hello guys, welcome to my channel useful products. और आज हम रिव्यू करेंगे skin shine cream, Betnovate C cream, Betnovate N और एरिटॉप क्रीम और clinsol cream. ये चार, ये पाँचों क्रीम ही केमिकल क्रीम है, तो मैंने सोचा इन सब, इनका एक अलग वीडियो बनाता हूँ जिनसे कि आपको सुविधा हो और आप इन सब क्रीमों का एक ही वीडियो में रिव्यू देख सकें। और अगर आप इनका सेपरेट वीडियो रिव्यू देखना चाहते हैं तो वो भी मैंने बनाया हुआ है, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा सबका। और दोस्तों, मैं नीचे अपने डिस्क्रिप्शन में टाइमिंग भी डाल दूंगा, आप जिस क्रीम का रिव्यू चाहते हो उस टाइमिंग पर क्लिक करके सीधा उस वीडियो पे आप पहुंच जाओगे। तो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको डाल दूंगा टाइमिंग की। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ दोस्तों सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसी हम वीडियो जब अपलोड करेंगे तो आपको सबसे पहले उसका नोटिफिकेशन प्राप्त हो जाएगा और आप वो वीडियो देख पाएंगे। तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं हम skin shine cream की। दोस्तों skin shine cream को ज़्यादातर लोग गोरा होने के लिए, केवल कुछ ही दिनों में गोरा होने के लिए यूज़ करते हैं और ये उनको गोरा भी कर देती है केवल कुछ ही दिनों में। दोस्तों इसकी क्रीम का कलर देखो, पीला, हल्का सा पीला है इसकी क्रीम, इसकी क्रीम का कलर हल्का हल्का पीला है। लेकिन जब आप इसे अपनी स्किन पर अप्लाई करोगे तो आसानी से आपकी स्किन में ऑब्जर्व हो जाएगी, मतलब आपकी स्किन में आसानी से समा जाएगी। लेकिन इसे स्किन में समाने में कुछ सेकंड का टाइम लगेगा, जैसे 10 सेकंड का आपको टाइम लगेगा। लेकिन जब आप इसे लगा लोगे तो आपको थोड़ा सा ऑयली फील होगा और इसमें से स्मेल अच्छी आती नहीं है। तो अब दोस्तों बात करते हैं कि आपको ये यूज़ करना चाहिए या नहीं यूज़ करना चाहिए। तो दोस्तों मैं एक बता दूं कि ये एक हाइड्रोक्विनोन क्रीम है जो कि आपकी त्वचा के लिए सेफ़ नहीं है। और ये हाइड्रोक्विनोन क्रीम ज़्यादातर बड़े-बड़े देशों में बैन कर दी गई है, लेकिन इंडिया में इसे अभी तक बैन नहीं किया गया है। तो मैं इसे रिकमेंड नहीं करूँगा आपके लगाने के लिए अपने फेस पर, लेकिन लोग बाग इसे फेयरनेस क्रीम के रूप में यूज़ करते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं betnovate c cream के बारे में। दोस्तों इसमें बेटामेथासोल एवं क्लोक्विनोन क्रीम बीपी को मिलाया गया है। देखो इसमें क्लोक्विनोन बीपी को मिलाने के कारण इसे betnovate c कहते हैं और इसमें नियोमाइसिन मिलाने के कारण इसको एन कहते हैं। ये दोनों ही क्रीम, इनमें ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। ये दोनों ही क्रीम फंगल इन्फेक्शन को दूर करने के लिए बनाई गई हैं, लेकिन लोग बाग इनका फेयरनेस क्रीम के रूप में यूज़ करते हैं, as a fairness cream use करते हैं। ये जीएसके एक इंटरनेशनल कंपनी है, ग्लासको स्मिथ कैलामाइन, उसका ये प्रोडक्ट हैं दोनों।
दोनों में बेटामेथल सोल नाम का ये केमिकल बिल्कुल दोनों में सेम है। अब दोनों की क्रीम का कलर भी, दोनों की क्रीम का कलर में ये betnovate एन का क्रीम का कलर वाइट है, जबकि दोस्तों betnovate c cream के कलर बिल्कुल skin shine cream के तरह बिल्कुल हल्का पीला हुआ है, हल्का पीला है। देखो आपको दिख नहीं रहा होगा, लेकिन इसकी क्रीम का कलर हल्का पीला है। दोस्तों मैं भी आपको इन दोनों क्रीमों के को ज़्यादा रिकमेंड नहीं करूँगा। अब betnovate एन और सी को भी आप लगाओगे तो आपकी स्किन में आसानी से ऑब्जर्व तो हो जाएगी, लेकिन आपको थोड़ा सा ऑयली फील होगा। ये क्रीम दोस्तों फेयरनेस क्रीम नहीं है, तीनों क्रीमें, लेकिन लोग आगे इनको फेयरनेस क्रीम यूज़ करते हैं, फिर इनके बाद में आपको साइड इफ़ेक्ट देखने को मिलते हैं, जैसे कि आपको रेडनेस की समस्या। आप इन्हें दिन में तो बिल्कुल भी किसी भी क्रीम को दिन में यूज़ मत किया करो, इनमें से पांचों में से कोई भी क्रीम को दिन में यूज़ नहीं करना, केवल आप रात में यूज़ करो। और इनके दोस्तों बाद में आपको साइड इफ़ेक्ट दिखाई देंगे। skin shine cream के आपको बाद में साइड इफ़ेक्ट दिखाई देंगे, जैसे कि आपकी स्किन मतलब पहले तो बिल्कुल गोरी हो जाएगी, वो एक्ने पिंपल्स मिट भी जाएंगे, उनके निशान भी मिट जाएंगे, लेकिन बाद में वो जिस तरीके से वो गोरे होंगे तो उसी तरह धीरे धीरे वो काले भी होते जाएंगे, तो मतलब आप पहले से भी ज़्यादा काले हो सकते हो। अब दोस्तों बात करते हैं एरिटॉप क्रीम की, जिसमें clindamycin phosphate gel USP को मिलाया गया है और इसके ऊपर लिखा हुआ है for typical treatment of acne. तो इसका मतलब यह है स्पेशली एक्ने के लिए बनाई गई है। और दोस्तों ये वर्क भी करती है, जैसा कि देखो मैंने इसे यूज़ भी किया है और ये पूरी खाली भी है। तो मैंने इसे यूज़ किया है खुद एक्ने पिंपल्स के लिए और ये अच्छी है, इसलिए मैं तो आपको इसको रिकमेंड करूँगा। और इसके दोस्तों साइड इफ़ेक्ट नहीं है इस वाली क्रीम के, लेकिन इनके साइड इफ़ेक्ट हैं जो कि मैंने पर्सनली देखे हैं इनके तीनों के साइड इफ़ेक्ट। लेकिन अब दोस्तों बात करते हैं clindamycin, clindamycin phosphate और न्यू निकोटेनामाइड जेल जो कि clinsol gel में मिलाया गया है। ये दोस्तों जेल, इसका जेल बिल्कुल पानी कलर का है, बिल्कुल पानी कलर का है। जब आप इसे जब आप इसे लगाओगे अपनी स्किन पर तो थोड़ा सा मतलब आपको मसाज करनी पड़ेगी। इसका थोड़ा जेल थोड़ा सा गाढ़ा टाइप का है, मतलब थोड़ा सा गाढ़ा है, इसे आपको लगाओगे तो आसानी से ऑब्जर्व नहीं होगी आपकी स्किन पर। लेकिन आपको इसका एक तरीका बताऊं यूज़ करने का, जहाँ पर आपके केवल एक्ने पिंपल्स होते हैं केवल उसी जगह आप इसे यूज़ करें, पूरे फेस पर यूज़ ना करना आप इसे।
आप इसे पूरे फेस पर यूज़ ना करना। और इन इसका जब आपके एक्ने पिंपल्स ठीक हो जाएं तब इनका यूज़ करना बंद कर सकते हो, लेकिन इनका ज़्यादा लॉन्ग टाइम तक यूज़ नहीं करना। दोस्तों मैंने देख लगाया है और अभी तक ये अपनी स्किन में ऑब्जर्व नहीं हुआ, तो ये स्किन में ऑब्जर्व होने में थोड़ा सा टाइम लगता है। अब एक सबसे बड़ा अंतर आपको ये बताऊं दोस्तों, इन दोनों क्रीमों के ऊपर देखो लिखा हुआ है for treatment acne, for typical treatment of acne. तो कंपनी खुद ये रिकमेंड करती है कि ये दोनों क्रीम एक्ने पिंपल्स को मिटाने के लिए बनाई गई, लेकिन इन तीन लेकिन ये वाली तीन क्रीम है, इनके ऊपर कंपनी खुद नहीं लिखती कि ये किस चीज़ के लिए है। इसके ऊपर कोई भी डायरेक्शन नहीं है, कंपनी खुद ही नहीं बोलती कि ये किस चीज़ के लिए है, लेकिन ये वाली कंपनी बोलती है कि इस चीज़ के लिए। तो दोस्तों कि ये वाली कंपनी, ये वाली तीनों क्रीम आप यूज़ ना करें। अब अब दो, दोस्तों इन पांचों क्रीमों को लगाकर आप धूप में तो बिल्कुल भी ना निकलें, धूप में निकलना ही मत। पहली बात तो दिन में आप इसका यूज़ ही ना करना, केवल आप रात में ही इनका यूज़ कर सकते हो। अब दोस्तों प्राइस की बात करते हैं, तो ये मैंने फिफ्टी रुपये की ख़रीदी थी मार्केट से, skin shine cream. Betnovate N cream लगभग बीस रुपये की है और betnovate c cream तैंतीस रुपये की और एरियोटॉप क्रीम मैंने एक सौ इक्कीस रुपये की ख़रीदी थी फॉर बीस ग्राम और clinsol gel मैंने पचास रुपये का ख़रीदा था। तो ये तो हुई इनकी प्राइस की बात। आपको दोस्तों ये वीडियो कैसी लगी? अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और हमारी वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों। अगर आपको और कोई जानकारी लेनी है इन क्रीम्स के बारे में या फिर और कोई क्रीम का रिव्यू देखना है रिव्यू देखना है तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना और मैं आपको उस क्रीम के बारे में रिव्यू दूंगा। धन्यवाद दोस्तों, थैंक्स फॉर वॉचिंग।